नमस्कार, आप देख रहे हैं Samiksha News Network का। इस समय आपको बता दें हमारे साथ मौजूद हैं बातचीत करने के लिए जुगल किशोर शर्मा जी, जो कि लोकसभा सांसद हैं जम्मू पुंछ से, और कहीं ना कहीं भाजपा 2014 में पूर्ण बहुमत से केंद्र में सरकार बनाई, जम्मू कश्मीर में 25 सीटें जो हैं यहां पर भाजपा को मिली। जुगल किशोर शर्मा जी इस समय हमारे साथ मौजूद हैं। जुगल किशोर जी, पहले तो आपका स्वागत है।
जी।
सर, क्या कहना चाहेंगे, कुछ ही महीनों में लोकसभा के चुनाव आने वाले हैं, क्या भाजपा की तरफ से तैयारियां हैं, मैनिफेस्टो में क्या कुछ ऐड किया गया है जनता के लिए, जम्मू कश्मीर की, के लिए?
देखिए, लोकसभा के चुनाव 2014 में जो हुए उसमें देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी बने।
जी।
लोगों ने बड़ी आशा के साथ देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी को चुना। उस समय देश के जो हालात थे, आपने देखा होगा कि भाई देश कंगाली के कगार पर आकर खड़ा था, भ्रष्टाचार चरम सीमा पर था, रिश्वतखोरी, भाई भतीजावाद, परिवारवाद, पार्टी और परिवार की चिंता, इसके अलावा कांग्रेस ने लोगों को कुछ दिया नहीं था। और जब देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी बने तो उन्होंने लोगों की आशाओं पर खरा उतरते हुए एक के बाद एक लोगों के हित में फैसले लिए। और आपने देखा होगा कि भाई एक विकास की गति थी वो तेज गति के साथ आगे बढ़ने लगी और बहुत सारे अच्छे कार्य हुए जिससे लोगों के मन में भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र भाई मोदी जी के प्रति एक विश्वास बना। और 2019 में फिर उससे भी ज्यादा सीटें देकर देश की जनता ने नरेंद्र भाई मोदी जी को देश का प्रधानमंत्री चुना।
चुना जी।
और फिर दौर शुरू हुआ विकास का, फिर दौर शुरू हुआ ऐतिहासिक फैसलों का, फिर दौर शुरू हुआ साहसिक फैसलों का। और जो लोग चाहते थे वो नरेंद्र भाई मोदी जी ने किया। उन्होंने सबसे बड़ी बात जो की, जो कांग्रेस की देन थी भ्रष्टाचार, रिश्वतखोरी और देश का अपमान, और उसके बाद ये जो हमारे देश के नागरिक हैं उनको बहुत सारी सुविधाएं जो मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिल पाई थी, उन सब पर काम करना शुरू किया और उन्होंने देश के नागरिकों को वो सारी सुविधाएं प्रदान की जिसके वो हकदार थे। और आपने देखा होगा कि भाई एक के बाद एक ऐतिहासिक फैसले भी उन्होंने लिए, चाहे वो जम्मू कश्मीर को लेकर हो, चाहे वो देश को लेकर हो।
चाहे वो देश के बाहर विदेशों में रहने वाले जो हमारे भाई हैं उनके प्रति हों, लेकिन एक के बाद एक फैसला जो है उन्होंने देश हित में लिया। और यही कारण है कि आज भी नरेंद्र भाई मोदी जी की लोकप्रियता जो है वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। रही बात जो आप बात कर रहे हैं 2024 के इस लोकसभा चुनावों की, तो एक माहौल जो है वो पूरे देश भर में बना है कि नरेंद्र भाई मोदी के सिवा कोई ऐसा व्यक्तित्व नजर नहीं आ रहा जो देश को संभाल सके, देश का मान सम्मान बढ़ा सके, देश को विकास की ओर आगे ले जा सके, देश के नागरिकों को वो सारी सुविधाएं दे सके जिसके वो हकदार हैं।
जी। जैसे कि आपने कहा कि हर एक माहौल जो है पूरे देश में बना हुआ है, मगर जम्मू की जनता जो है वो साफ तौर पर ये कहती हुई नजर आ रही है और कहीं ना कहीं विपक्षी दल भी ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि विकास के नाम पर भाजपा ने जम्मू की जनता को लूटा है।
बहुत अच्छा आपने ये प्रश्न किया। देखिए, इससे पहले जहां पर नेशनल कॉन्फ्रेंस, पीडीपी, कांग्रेस की सरकारें रही हैं और केंद्र में भी कांग्रेस की सरकार रही है, लेकिन जम्मू कश्मीर के क्या हालात थे?
बिल्कुल। जी।
जम्मू कश्मीर में कोई भी अगर काम करना होता तो उसके लिए एजिटेशन करना पड़ती, धरने और प्रदर्शन करने पड़ते थे।
जी।
और फिर जाकर कोई, जैसे कि कश्मीर में अगर कोई मेडिकल कॉलेज आए या कहीं एम्स ही अगर आता या वगैरह वगैरह, तो जम्मू के लोगों को पहले ही इसके लिए तैयार रहना पड़ता था। आज जो है आपने देखा होगा कि भाई बराबरी का विकास जो है वो जम्मू और कश्मीर में जो है वो हो रहा है। और आपने देखा होगा कि जहां जम्मू में जो कभी कोई सोच नहीं सकता था जम्मू का नागरिक, लेकिन जम्मू में All India Institute of Medical Science जो है, एम्स की सुविधा जो है वो प्रदान की गई। यहाँ पर आईआईटी बनाया गया और यहाँ पर आईआईएम भी प्रारंभ जो है वो हो गया है।
जी।
अगर हम मेडिकल कॉलेज की बात करें तो राजौरी में मेडिकल कॉलेज, उधमपुर में मेडिकल कॉलेज, कठुआ में मेडिकल कॉलेज। अगर हम पासपोर्ट ऑफिस की बात करें तो राजौरी और पुंछ के लोगों को वो सुविधा वहीं पर प्रदान की गई है। अगर हम टूरिज्म के नाते और विकास के नाते अगर बात करें तो अगर आप जम्मू शहर में कहीं भी बाहर निकलें तो आप देखेंगे कि बड़े बड़े फ्लाईओवर बनाए जा रहे हैं, बड़े बड़े रोड बनाए जा रहे हैं, बड़े बड़े ब्रिजेस जो हैं उनका निर्माण कार्य जो है वो प्रारंभ है। और इसके साथ साथ ही जम्मू शहर को सुंदर बनाने के लिए तवी रिवर फ्रंट का निर्माण कार्य जोरों पर प्रारंभ हुआ हुआ है। और जहां पर एक आर्टिफिशियल झील बने, उस पर शिकारे भी चलाए जाएं, किश्तियां भी चलें, कश्मीर घाटी डल झील की तर्ज पर, उसका भी निर्माण कार्य जोरों पर चल रहा है। ये जो बाहू फोर्ट है हमारा, या फिर बागे बाहू जो हमारा उधर अगर आप जाएं तो वहां भी देखेंगे डेवलपमेंट के कार्य जो हैं वो प्रगति पर हैं।
जी।
और मैं ये कहना चाहता हूं कि एक नहीं, अनेक ऐसे कार्य जो हैं वो जम्मू और जम्मू के आसपास प्रारंभ हैं, जिन्हें हम कह सकते हैं जम्मू में भी तेज गति के साथ विकास जो है वो आगे बढ़ रहा है।
जी।
रही बात जम्मू कश्मीर के लोगों की, तो उनको भी वो सारी सुविधाएं, अगर अब मैं एक आपसे बात प्रश्न करता हूं कि देखिए, कांग्रेस ने कई वर्षों तक राज किया, लेकिन सबको वो रहने के लिए छत नहीं दे सकी थी। कांग्रेस के समय में एक पंचायत में एक या दो केस आते थे कि भाई अगर कोई गरीब व्यक्ति है तो वो अपना मकान बना ले, और एक दो जब आते थे तो फिर झगड़ा होता था, लोग कहते थे मेरा है, मेरा है। लेकिन आज हम देख रहे हैं कि एक एक पंचायत में 100 100, 70 70, 80 80, 120 20 घर जो हैं लोगों को बनाकर सरकार जो है वो दे रही।
जुगल जी, जैसे कि आपने कहा कि छत नहीं दी कांग्रेस ने या जो पुरानी सरकारें थी यहाँ पर जम्मू कश्मीर में या केंद्र में, मगर उन्हीं के नेताओं से जब हमारी बात हुई, उन्होंने साफ तौर पर यही कहा कि आज रिबन काटने का काम भाजपा के नेता कर रहे हैं, जिनको हमने अप्रूवल दिया था, हमने वो प्रोजेक्ट्स लाए थे।
इन्होंने क्यों नहीं रिबन काटे? इन्होंने कौन से प्रोजेक्ट सैंक्शन करवाए थे? हाँ, आपने भी सुना होगा, हमने भी सुना है कि जब एक प्रोजेक्ट शुरू हो जाता था तो वर्षों उसको लग जाते थे, वो प्रोजेक्ट कंप्लीट नहीं होता था।
जी।
देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी ने भी कहा, और हमारे यहाँ पर आदरणीय लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब हैं मनोज सिन्हा जी, वो भी कहते हैं, उन्होंने भी कहा कि यो प्रोजेक्ट हम शुरू करते हैं ना, उसका लोकार्पण भी हम ही करते हैं।
जी।
तो जब हम शुरू करेंगे तो उसका फीता तो फिर यही सरकार के जो लोग हैं अभी वही काटेंगे ना।
जी।
अगर एक रोड हम शुरू करते हैं तो वो अगर समय से हम पूरा कर देते हैं तो उसका फीता भी यही लोग काटेंगे ना।
जी।
इसलिए ये उनकी मानसिकता रही है।
जी।
उन्होंने कभी इस तरह का विकास ना देखा था, ना किया था, ना उनके मन में कभी आता था।
जी।
लेकिन देश के प्रधानमंत्री जी ने, आपने देखा होगा कि भाई भ्रष्टाचार मुक्त प्रशासन जो है वो उन्होंने दिया है, और विकास के लिए उन्होंने वचनबद्धता के साथ वो आगे बढ़े हैं। इसीलिए जम्मू में अब मैं आपसे बात करूं कि देखिए, ये जो हमारा एयरपोर्ट है, बरसों पुराना है, लेकिन इसके विकास के लिए, इसके नवीनीकरण के लिए, इसका मतलब नई टेक्नोलॉजी के तहत इसे आगे बढ़ाने के लिए कोई कार्य जो था वो नहीं किया था।
जी। कश्मीर
लेकिन आज एयरपोर्ट का भी विस्तार हो रहा है, आज रेलवे स्टेशन का
जी। भी इंटरनेशनल कोई फ्लाइट वहां पे नहीं उतर रही। इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दर्जा जो है जम्मू एयरपोर्ट को नहीं मिला है। कश्मीर घाटी में बात करें तो वहां पर इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, इंटरनेशनल फ्लाइट्स वहां पे उतरती हैं।
यही तो बात कर रहे हैं।
जी।
आपने ठीक कहा, पहले जितने भी प्रोजेक्ट आते थे या केंद्र सरकारों का जो ध्यान रहता था वो कश्मीर के प्रति ज्यादा झुकाव उनका रहता था।
जी।
तो जम्मू में वो सारी सुविधाएं थी ही नहीं कि इसको इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दर्जा जो है वो दिया जाए। इसीलिए आज हमारा जो जम्मू एयरपोर्ट है वो एक अच्छे एयरपोर्टों की गिनती में आ रहा है। और आप देखेंगे कि भाई ये भी इंटरनेशनल एयरपोर्ट की लाइन में आ जाएगा। लेकिन मैं रेलवे स्टेशन की बात कर रहा था, बहत्तर में रेलवे स्टेशन हमारा बना था, तीन प्लेटफॉर्म थे है ना, और गाड़ियों की संख्या बढ़ती गई, प्लेटफॉर्म उतने रहे, सुविधा वही रही और वही सारा सिस्टम रहा।
जी, बिल्कुल।
तो आज जाकर वहां सात प्लेटफॉर्म जो है वो हमारे प्रयासों से बनाए जा रहे हैं जम्मू रेलवे स्टेशन पर। और उठने की, बैठने की, इंतजार करने की सुविधाएं जो है वो वो भी बढ़ाए जा रहे हैं।
जी।
और फिर आने जाने के लिए भी एक जो नरवाल की तरफ से रास्ता तो था ही नहीं, अपने ये जो त्रिकुटा नगर और गांधीनगर की साइड से, अब एक और द्वार जो है वो नरवाल की तरफ से भी बनाया जा रहा है।
बिल्कुल। बिल्कुल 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 बिल्कुल।
जैसे आप देखते हैं ना दिल्ली में हमारा जो न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन पहाड़गंज की साइड से, अजमेरी गेट की साइड से, तो उसी तर्ज पर जहां भी बनाया जा रहा है और वो सारी सुविधाएं इस जम्मू रेलवे स्टेशन पर भी दी जा रही है जो एक अच्छे रेलवे स्टेशन पर दी जाए।
अजमेर गेट साइड, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। आने वाले लोकसभा चुनाव में के लिए बाइकआउट करते हुए नजर आ रहे हैं पीएचई डेली वेजर्स, तमाम डेली वेजर्स, क्योंकि नाराज हैं कि हमें हमारी जो मांग है वो पूर्ण नहीं की जा रही, हमारे हमारे को आ, वेतन नहीं दिया जा रहा, बकाया वेतन जो उनका है उनको रेगुलराइज नहीं किया जा रहा, एसआरओ की बात कर रहे हैं वो, तो उसको कैसे देख रहे हैं, वो बाइकआउट करते हुए नजर आ रहे हैं।
देखिए, ये तो प्रशासन, हाँ।
आपसे काफी ज्यादा उम्मीदें हैं जम्मू पुंछ के जनता को, आपसे बहुत ज्यादा उम्मीदें हैं, क्योंकि आप एकमात्र हैं केंद्र में जाके आप लोकसभा में जम्मू पुंछ लोगों की आवाज को बुलंद करते हैं, वहां पे बात रखते हैं।
देखिए, समय समय पर हमने अपने क्षेत्र की जितनी भी समस्याएं थी उनका समाधान करने का पूरा प्रयास किया है और वहां तक हम सफल भी हुए हैं।
जी।
मैं आपको बताऊं कि जहां जम्मू से लेकर पुंछ तक अगर जाना होता तो सात घंटे आठ घंटे लगते थे और अखनूर तक जाने के लिए भी दो घंटे का सफर तय करना पड़ता था। हर जगह जाम लगे रहते थे, एक्सीडेंट हुआ करते थे। आज आप देख रहे हैं कि लोगों की इच्छा अनुसार वहां पर एक बहुत ही अच्छा फ्लाईओवर भी बनाया गया है और नेशनल हाईवे का काम जो फोर लेन का है वो कंप्लीट होने वाला है। मुझे लगता है कि दिसंबर जनवरी तक वो काम कंप्लीट हो जाएगा। और फिर अखनूर से पुंछ तक का बहुत ही अच्छा सुंदर नेशनल हाईवे बनाया जा रहा है, उसमें टनल भी आ रहे हैं, उसमें बड़े बड़े ब्रिज भी आ रहे हैं और पचास पचपन किलोमीटर का सफर भी कम हो रहा है। और वो जो समय हमें सात घंटे लगता था, आने वाले दिनों में तीन साढ़े तीन घंटे में हम जो है पुंछ और अगले क्षेत्र तक पहुंच जाएंगे। इसके अलावा भी मैं अगर आपसे बात करूं कि ये जो आपने बात की है ये जो डेली वेजेस की बात आपने की है, इनकी समस्या का समाधान करने के लिए भी हमने प्रयास किया है और इसमें हम कहीं किसी हद तक सफल भी रहे हैं और इनकी आवाज़ को बुलंद करने के लिए हमने लोकसभा में भी प्रश्न भी लगाया और फिर प्रश्न को उठाया भी और यहाँ की आवाज़ को केंद्र तक पहुंचाया भी।
डेली वेजेस जी जी।
तो आपने देखा होगा कि पहले इन लोगों को दो सौ रुपया, पाँच सौ रुपया और हज़ार रुपये तक जो है तो वो दिया जाता था।
बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता अब ये साढ़े नौ हज़ार, साढ़े दस हज़ार, ग्यारह हज़ार तक पहुंचे हैं। लेकिन ये पर्याप्त नहीं है, ये मैं भी समझता हूँ।
जी।
और मैं उन भाइयों के साथ हूँ जो ये चाहते हैं कि भाई हमारी जो है वो तनख्वाह बढ़ाई जाए या हमें जो है वो कंटिन्यू किया जाए। तो अच्छी बात है, होना चाहिए। लेकिन इस समय जम्मू कश्मीर में सरकार तो नहीं है कोई, एलजी प्रशासन के नाते ही ये प्रशासन जो है वो जम्मू कश्मीर में आगे बढ़ रहा है। लेकिन हम चाहते हैं कि कोई ना कोई हल इनका निकलना चाहिए। हम उनके साथ हैं, हम आपको ये विश्वास दिलाते हैं कि हम प्रयासरत हैं और बहुत जल्द हम इसमें कामयाबी होंगे।
आखिरी सवाल, समय आपके पास नहीं है तो आखिरी सवाल आपसे करूंगा। डोगरा स्वाभिमान संगठन के चौधरी लाल सिंह, आप बहुत अच्छे से जानते हैं, आपकी आपकी उनके साथ दोस्ती भी होगी, मगर उनके कार्यकर्ता साफ तौर पर यह कहते हुए नजर आ रहे हैं कि ईडी को उकसाने वाला, ईडी को भेजने वाला जो है वो पीएमओ डॉक्टर जितेंद्र सिंह है। बहुत बड़ा इल्जाम जो है उनके ऊपर लगाया जा रहा है डोगरा स्वाभिमान संगठन के कार्यकर्ताओं द्वारा, क्या कहेंगे इसको?
देखिए, कोई किसी के लिए क्या कहता है, किसी के मन में क्या है, आ, वो उसके स्वभाव पर निर्भर करता है। मुझे इसकी कोई जानकारी नहीं है, ना ही मैं इस पर कोई प्रतिक्रिया दे सकता हूँ।
जी।
अगर कोई किसी भी मीडिया में आकर कोई बयानबाजी करता है, अपने शब्दों को बयां करता है, तो उसका उत्तर या तो वो दे सकते हैं या फिर जिनके लिए कहा जा रहा है वो दे सकते हैं। मुझे इस पर कुछ नहीं कहना।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। इस समय इस समय हमारे साथ मौजूद थे बातचीत करने के लिए लोकसभा सांसद जुगल किशोर शर्मा जी, जिन्होंने साफ तौर पर काफी हमने सवाल भी किए, उन्होंने निर्माण कार्यों की बात की।
धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद।
काफी निर्माण कार्य जो हैं वो इस समय चल भी रहे हैं, पूर्ण होने की कुछ हो भी गए हैं पूरे और कुछ अभी चल भी रहे हैं। आपने इस वीडियो को पूरा देखा, आप भी अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर रखिएगा। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा और पल पल की खबर और पल पल की अपडेट के लिए जुड़े रहेगा Samiksha News Network के साथ। मेरे वीडियो जर्नलिस्ट और मुझे विनीत कारलू को इजाजत दीजिए। नमस्कार।